हेलो दोस्तों, LetscrackIT में आप लोगों का स्वागत है और 1 से 15 December 2021 की down to earth magazine आप लोगों के सामने है। तो इसके अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे, अ, जो आर्टिकल्स यहाँ पर कवर किए गए हैं, इसको हम हिंदी भाषा में यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या पढ़ने के हमारे काम का हो जाता है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब आपको यहाँ पर करना है। पहला जो आर्टिकल आपके काम का यहाँ पर है वो यहाँ से निकल करके आता है। देखिए, स्टबल बर्निंग की प्रॉब्लम यहाँ पर आपको पता है कि रहती है अक्टूबर नवंबर के महीने में। पंजाब है, हरियाणा है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, स्पेशली इन पंजाब। ओके, तो, अ, अ, फार्मर्स जो हैं वो पैडी को यहाँ पर लगातार जला रहे हैं। कुछ किसी तरीके का कोई सुधार देखने के लिए नहीं मिल रहा, ना ही पॉल्यूशन में ना ही किसी चीज़ में। यहाँ पर आप देखें तो <clears throat> साफ साफ देखने के लिए मिलेगा, the state show seventy one thousand incident of stubble burning between October sixteen and November 15। तो इस एक महीने के अंदर यहाँ पर इकहत्तर हज़ार इंसिडेंट देखने के लिए मिले हैं और पिछले 5 सालों में ये सबसे ज़्यादा यहाँ पर हैं। ओके, तो क्या सरकारें यहाँ पर कुछ कर रही हैं? इससे तो कुछ नहीं लगता कि सरकारें कुछ कर रही हैं, क्योंकि अगर कुछ करते तो ये इंसिडेंट यहाँ पर कम देखने के लिए मिलते, लेकिन यहाँ पर इंसिडेंट जो हैं वो बढ़ चुके हैं। साथ ही साथ सरकार ने यहाँ पर शॉर्ट ड्यूरेशन पैडी भी, अ, देने की शुरुआत की और उसका भी कोई असर यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिला। ह-, अ, ओके, मकसद कुछ और था लेकिन हो कुछ और गया। तो शॉर्ट ड्यूरेशन पैडी के बारे में मैंने हाल ही में, अ, वीडियो यहाँ पर बनाई थी, उसमें मैंने इसको एक्सप्लेन किया। वीडियो 12 मिनट की हो गई थी, वो बात अलग है। ओके, तो उसका कार्ड भी मैंने यहाँ पर लगा दिया है और आप देख सकते हैं, पूरे प्रॉब्लम आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगी। उसके बाद कुछ अच्छी न्यूज़ की तरफ चलते हैं। पहली न्यूज़ आपको यहाँ पर ये रही देखने के लिए मिलेगी। ग्लोबल लेवल पर क्या चल रहा है, तो ग्लोबल लेवल पर कोविड नाइन्टीन को रोकने के लिए यूरोपियन नेशंस अपने अपने स्तर पर कुछ ना कुछ कर रहे हैं और इसी सीरीज़ में ऑस्ट्रिया जैसा जो कंट्री है उसने क्या किया है कि एक लॉकडाउन यहाँ पर लगाया है ऐसे सिटीजन्स के लिए जिन्होंने वैक्सीन का एक भी शॉट यहाँ पर नहीं लिया है। उनको होम अरेस्ट कर दिया जाएगा, उनको लॉकडाउन कर दिया जाएगा, बाकी सारे सिटीजन्स फ्री होंगे घूमने के लिए। ऑलराइट, तो ऐसा ही सारा काम जो है वो Belgium, Germany, Greece, Slovakia, Latvia, इन सारी कंट्रीज़ ने भी ऐसा ही काम यहाँ पर किया है। Meanwhile Denmark, Ireland and Sweden mandated carrying of COVID nineteen passes to prove state, status of vaccination. आपको वैक्सीन लग चुकी है, इसका आपको सबूत लेकर के साथ में घूमना पड़ेगा। ओके, तो ऐसा सब काम यहाँ पर चल रहा है। इंडिया की तो पॉपुलेशन ही बहुत है, ये सब काम यहाँ पर नहीं हो सकते। A women in British Columbia, Canada, ये पहली, अ, ऐसी पेशेंट बनी, दुनिया की पहली पेशेंट जो कि क्लाइमेट चेंज के कारण अस्पताल में गई। ओके, तो ये मैंने आपको बताया था कि कनाडा के अंदर, अ, जो आपका, अ, क्लाइमेट चेंज है उसको एज अ डिजीज़ यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया गया है और जब आप डॉक्टर के यहाँ जाओगे तो वो आपको यहाँ पर ये भी बताएगा कि आपकी जो बीमारी है वो क्लाइमेट चेंज के कारण हुई है। ओके, तो climate change as a disease यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया है और ऐसी जो पहली पेशेंट यहाँ पर बनी वो कनाडा की है। ओके, तो ये चीज़ है। उनको अस्थमा की यहाँ पर प्रॉब्लम थी और, अ, क्लाइमेट चेंज के कारण, अ, हीट वेव्स जो कि एक आउटकम है क्लाइमेट चेंज का, उसके कारण उनका ये जो अस्थमा था वो और ज़्यादा, अ, गंभीर हो गया, जिसके कारण उसको क्लाइमेट चेंज डिजीज़ का नाम यहाँ पर दे दिया गया। ओके, तो ऐसा सब पूरी दुनिया में होना चाहिए जिससे लोगों को इसके बारे में पता लगे। <clears throat> उसके बाद रसिया ने यहाँ पर आप देखें कि नवंबर पंद्रह पंद्रह नवंबर को कंडक्ट किया first of its kind space missile test. Space missile test यहाँ पर कंडक्ट किया है। चलिए बहुत अच्छी बात है, इन्होंने यहाँ पर कंडक्ट किया। इन्होंने अपनी खुद की सैटेलाइट को यहाँ पर उड़ा दिया in low earth orbit. Okay, तो अपनी खुद की सैटेलाइट को यहाँ पर टारगेट करते हुए इन्होंने स्पेस मिसाइल टेस्ट यहाँ पर किया। अब ये जो इन्होंने अपनी ही मिसाइल को यहाँ पर हिट किया, इस इससे बहुत बड़ा जो है वो डेब्रिस यहाँ पर क्रिएट हो गया, स्पेस डेब्रिस क्रिएट हो गया। और जिस पाथ पर आपका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन यहाँ पर घूमता है उस पाथ पर काफ़ी भारी मात्रा में डेब्रिस यहाँ पर इकट्ठा हो गया। तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को भी यहाँ पर अब जो दिक्कत होगी वो यहाँ पर होगी। Okay, other countries in the global space race including the US, इसने क्रिटिसाइज़ किया है इस मूव को कि भाई ये आपने गलत किया, इससे जो पूरा का पूरा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है उसको नुकसान हो सकता है। आपका जो स्पेस डेब्रिस है ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के पाथ पर घूमता रहेगा और उसको किसी भी समय हिट कर सकता है। ओके, ये चीज़ें निकल कर रहे हैं। श्रीलंका आप देखेंगे कि श्रीलंका में अभी अभी इमरजेंसी लगी और इमरजेंसी के कारण यहाँ पर बताए जा रहे थे बहुत सारे, उसमें से एक ये भी बताया जा रहा था कि श्रीलंका ऑर्गेनिक फार्मिंग की और ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ शिफ्ट हो रहा है। ओके, श्रीलंका बेसिकली बनना चाह रहा था दुनिया का पहला ऑर्गेनिक फार्मिंग नेशन, लेकिन अब उसने ये सब छोड़ दिया है। अब उसने कहा है कि अब हम केमिकल्स का यूज़ करेंगे और हमारा ऑर्गेनिक बनने का कोई भी मकसद नहीं है, क्योंकि जो आपकी यहाँ पर देखें कि इकोनॉमिक क्राइसिस यहाँ पर देखने के लिए मिला श्रीलंका में, उसके बाद ये सब चीज़ें आई। श्रीलंका में इकोनॉमिक क्राइसिस आया, फूड की शॉर्टेज यहाँ पर हुई, ऑयल के प्राइसेस यहाँ पर बढ़े और जो भी इसेंशियल कमोडिटीज़ थी उन सभी के प्राइसेस भी यहाँ पर बढ़े, जिसकी वजह से सरकार को एक कदम उठाना पड़ा कि अब हम ऑर्गेनिक की तरफ नहीं जाएंगे, आप हर्बिसाइड का यूज़ कीजिए, आप पेस्टिसाइड का यूज़ कीजिए, आप एग्री केमिकल्स का यूज़ भी कर सकते हैं। ओके, तो इस बैन को लिफ्ट कर दिया गया है। इंडिया के अंदर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, राजस्थान के अंदर एक लेक है जिसका नाम है सांभर लेक। सांभर लेक पर अक्सर आपको देखने के लिए मिलता है बोटुलिज्म के केसेस। ओके, ये आपको टर्म पता होनी चाहिए। और इसके जो केसेस हैं यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं, पिछले साल भी मिले थे, उससे पिछले साल भी और इस बार भी लगभग फिफ्टी के करीब जो क्रोज हैं, कौवे होते हैं ना, और वो यहाँ पर उनकी डेथ देखने के लिए मिली है। और the state's animal husbandry department found seven other birds, सात और बर्ड्स भी हैं जिसमें पीजन और ये सब भी हैं। Seven cranes also died, crane भी यहाँ पर डाइड देखने के लिए मिले हैं और they had H one N one flu, bird flu. Okay, तो इसके केसेस यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। साथ ही साथ ब्यूटलिज्म के ज़्यादा से ज़्यादा केसेस भी आपको सांभर लेक पर ही देखने के लिए मिलते हैं। ओके, तो ये भी याद रखो कि ये फिर से न्यूज़ के अंदर आ चुकी है। दूसरा आपको यहाँ पर जो खबर देखने के लिए मिलेगी वो देखने के लिए मिलेगी, चालीस लोग यहाँ पर मर गए। Okay, over forty people died. क्यों? क्योंकि फ्लड्स यहाँ पर देखने के लिए मिले हैं। कहाँ पर आए हैं? आंध्र प्रदेश में फ्लड्स देखने के लिए मिले हैं और हैवी रेन्स हुई जिसकी वजह से जो तिरुपति टेम्पल टाउन था वो भी यहाँ पर उसको क्लोज़ करना पड़ा और स्टेट ने पाँच लाख का कंपनसेशन भी देने की बात कही है।
अगली स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश पहला स्टेट बना है जिसने एडॉप्ट किया है एक formal declaration, very very important. आपका जो अरुणाचल प्रदेश है वो पहला स्टेट बना जिसने अडॉप्ट किया है एक फॉर्मल डिक्लेरेशन को फॉर क्लाइमेट रेजिलियंस डेवलपमेंट। अभी इस स्टेट के अंदर जितना भी डेवलपमेंट होगा वो सब क्लाइमेट रेजिलिएंट डेवलपमेंट होगा। ओके, मतलब क्लाइमेट चेंज का असर किसी भी चीज़ पर ना पड़े, ऐसा हम इंफ्रास्ट्रक्चर, ऐसा हम डेवलपमेंट यहाँ पर करेंगे। डिक्लेरेशन जो है वो पाँच सेक्टर के लिए लॉन्च की गई है, environment, forest, climate change, health and wellbeing of all. Okay, और यहाँ पर आप देख सकते हैं sustainable and adaptive living, livelihood and opportunities and evidence generation and collaborative action. तो पाँच ये ना करके इन्होंने कितने सारे दे दिए। ओके, यहाँ पर ऐसा होगा कि environment, forest and climate change एक है आपका, health and wellbeing for all ये दूसरा है, सस्टेनेबल एंड एडेप्टिव लिविंग ये तीसरा है, लाइवलीहुड एंड अपॉर्चुनिटीज़ चौथा है, और आपको मिलेगा evidence generation and collaborative action पांचवा है। ओके, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर ये पाँच सेक्टर के लिए अरुणाचल प्रदेश ने काम किया है। यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने नवंबर 22 को रिजेक्ट कर दिया है केरला गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट कि वाइल्ड बोर को एज अ बर्मिन डिक्लेयर कर दिया जाए। ओके, वाइल्ड बोर को बर्मिन डिक्लेयर करने के लिए केरला की सरकार ने यूनियन मिनिस्ट्री से कहा था और यूनियन मिनिस्ट्री से ने कहा है कि ऐसा कुछ नहीं होगा, वाइल्ड बोर को हम वर्मिन डिक्लेयर नहीं करेंगे और आप फार्मर से रिक्वेस्ट है कि अगर आपके खेतों को नुकसान पहुंचाते हैं तो आप उनका शिकार कर सकते हैं, उनको हंट कर सकते हैं। ओके, तो इस तरीके की बात भी यहाँ पर की है। Okay, to hunt wild boar will encourage harmful practices. Alright, तो ऐसा सब यहाँ पर चल रहा है कि वाइल्ड बोर को बर्मिन डिक्लेयर करने के लिए केरला की सरकार प्रेशर बना रही है। उसके बाद यहाँ पर आर्टिकल मिलेगा और आर्टिकल लिखा हुआ है India's success at COP twenty six. तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ 26 की meeting U N F triple C की, इसके बारे में डिटेल में पढ़ा चुके हैं। इंडिया ने इसमें क्या सक्सेस हासिल की, दो चार पॉइंट ऐसे निकलते हैं जो कि हमने नहीं देखे। ये सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये बेसिक है। और यहाँ पर आप देखो कि एक तो सिद्धांत आपका पंचामृत का आया, इसके पाँचों पॉइंट आपको रटे हुए होना चाहिए। 500 gigawatt non fossil energy capacity generate करनी है 2030 तक। ओके, इकोनॉमिक कार्बन इंटेंसिटी को 45% तक लाना है आपका 2030 तक। India will fulfil 50% of its energy requirement through renewable energy by 2030, 2030 तक 50% रिक्वायरमेंट रिन्यूएबल एनर्जी से आनी चाहिए। One billion ton of carbon emissions को रिड्यूस करना है 2030 तक और साथ ही साथ नेट जीरो बनना है 2070 तक। ये बात हम यहाँ पर पढ़ चुके हैं, कई बार पढ़ चुके हैं। ओके, तो पाँचों पॉइंट आपकी उंगलियों पर रटे हुए होने चाहिए। उसके अलावा इंडिया ने सक्सेस क्या हासिल की, हमने I R I S launch किया, यानी कि infrastructure for resilient island state. जितने भी आइलैंड्स हैं उन सभी पर ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करेंगे मिलकर जो, जो कि क्लाइमेट रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर हो।
ओके, हमें एक और यहाँ पर मेजर बूस्ट मिला इंडिया को, इंडिया ने एक और सक्सेस हासिल की। जो आपका इंटरनेशनल सोलर अलायंस है उसमें यूएस ने भी यहाँ पर ज्वाइन कर लिया है। यूएस ऐसा ज्वाइन करने वाला एक सौ एकवां कंट्री यहाँ पर बना। Okay, rose to one zero one, right, तो एक सौ एकवां कंट्री यूएसए यहाँ पर बना। उसके बाद हमने one world one grid one sun यहाँ पर लॉन्च किया, O S O W O G, okay, one sun declaration इसको यहाँ पर कहते हैं, इन फुल फॉर्म इसको कहते हैं वन सन डिक्लेरेशन। ओके, तो वो यहाँ पर आपकी लॉन्च कर दी गई है और इसमें यहाँ पर आप कोऑपरेशन करोगे, यूके के साथ मिलकर के लॉन्च किया गया है। इसमें technical, financial and research cooperation launch किया जाएगा अलग-अलग कंट्रीज़ के साथ मिलकर के। ओके, तो इस तरीके का यहाँ पर ये काम हुआ है। इसके अलावा अगर आप देखें तो दो चीज़ें हैं जो हमने नहीं पढ़ी, ये दोनों चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। अंडर द पेरिस एग्रीमेंट 2015 की बात कर रहे हैं। Okay, we need a new collective quantified goal. देखिए एन सी क्यू जी की बात यहाँ पर हुई है, एन सी क्यू जी की बात यहाँ पर हुई है, इसका मतलब है न्यू कलेक्टिव क्वांटिफाइड गोल। अब ये गोल क्या है इसको यहाँ पर देख लेते हैं। ये एक स्ट्रक्चर्ड प्रोसेस है through a work program has been launched for the working on the NCQG that will complete its work by 2024. Okay, तो एक तरीके का प्रोग्राम यहाँ पर लॉन्च किया गया था, एक वर्क प्रोग्राम लॉन्च किया गया था जो कि न्यू कलेक्टिव क्वांटिफाइड गोल्स, जितने भी गोल्स आपके पेरिस क्लाइमेट के हैं उन सभी को मेजर करने का काम आपका यहाँ पर करेगा। The work program will consider the needs of developing countries, developing countries की क्या नीड्स हैं उसको कंसीडर करेगा। Call for submission from parties and experts, experts की और पार्टीज़ का यहाँ पर आपकी जो सबमिशंस ली जाएंगी। एंड अंडरटेक टेक्निकल वर्क, जितना भी टेक्निकल वर्क होगा वो भी यहाँ पर इसके द्वारा ही देखा जाएगा। And then give its recommendations, और फिर अपनी ये रिकमेंडेशन यहाँ पर देगा। ओके, तो एक तरीके से ये आपका जो वर्किंग कमेटी है, वर्किंग ग्रुप है, वो यहाँ पर तैयार किया गया है जो कि अलग-अलग कंडीशंस के बेस पर अपनी रिकमेंडेशंस यहाँ पर देगा। This is a big step towards forcing the hand of developing countries, तो इससे डेवलपिंग कंट्रीज़ को भी यहाँ पर मदद मिलेगी to realise that there has to be a N C Q G by two thousand twenty five, दो हज़ार पच्चीस तक इन सब चीज़ों को बनाने की बात यहाँ पर चल रही है। और and this goal must come through a structured process under COP, और ये सब जो है वो आने वाली जो कोप मीटिंग्स हैं उनके अंदर लॉन्च किया जाना चाहिए, यही मकसद है। ओके, इस चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखें कि ऐसा भी कुछ लॉन्च करने की बात चल रही है। उसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे कि India was successful in getting language inserted regarding support from the global environment facility to develop the countries to developing countries for E T F. मुझे ये ई टी एफ के बारे में बताना था जिसका फुल फॉर्म है एनहेंस्ड ट्रांसपेरेंसी फ्रेमवर्क। ये कुछ नहीं है, पेरिस एग्रीमेंट के अलग-अलग कंट्रीज़ के अपने गोल्स थे, उन सारे के सारे गोल्स में आप देखें कि लिखा हुआ एनहेंस्ड ट्रांसपेरेंसी। ओके, तो गोल्स को यहाँ पर जांचना, उनमें कोई कमी तो नहीं है, वो किस तरीके से फुलफिल किए जा रहे हैं, उन सभी के लिए फ्रेमवर्क यहाँ पर तैयार करने की बात हो रही है। ई टी एफ का जो काम है ये भी आपका पेरिस एग्रीमेंट में ही यहाँ पर लॉन्च किया गया था 2015 में, और अभी पूर्ण रूप से लागू नहीं है, सिर्फ बात यहाँ पर हुई थी, इनको भी लागू करने की बात यहाँ पर चल रही है। ये कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो कि आपकी ग्लासगो की समिट में रह चुके हैं, इनको भी फुलफिल किया जाना चाहिए। उसके अलावा पोलावरम डैम की बात यहाँ पर करते हैं, लिखा हुआ है from heaven to hell. Okay, अब ये पोलावरम डैम का इशू यहाँ पर है, तो पहले थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। पोलावरम प्रोजेक्ट बहुत पुराना प्रोजेक्ट है, काफ़ी सालों से यहाँ पर चल रहा है। ओके, इज़ अंडर कंस्ट्रक्शन और अभी भी अंडर कंस्ट्रक्शन है। मल्टीपर्पज़ इरिगेशन प्रोजेक्ट है, गोदावरी रिवर पर है। एक एक पॉइंट यहाँ पर याद रखेंगे। In the West Godavari district and East Godavari district of Andhra Pradesh. Andhra Pradesh की दो डिस्ट्रिक्ट जो सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं वो हैं आपकी वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट और East Godavari district. The project has been accorded national project status, इसको नेशनल प्रोजेक्ट का स्टेटस दे दिया गया है यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा। ओके, अब यहाँ पर ये पोलावरम प्रोजेक्ट के अंदर डैम यहाँ पर तैयार किया जाएगा और इस डैम के जो पीछे है वो रिजर्वॉयर यहाँ पर बन जाएगा। इट्स रिजर्वॉयर बैक वाटर इसको यहाँ पर कहा जाता है। डैम बना तो डैम के पीछे जो पानी यहाँ पर इकट्ठा होगा वो अपने आप में एक रिजर्वॉयर यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। वो अपने पीछे देखिए, ये डैम जैसे ही यहाँ पर बना तो इसके पीछे पानी जो इकट्ठा होगा वो 150 किलोमीटर तक इकट्ठा हो रहा है। याद रखिएगा 150 किलोमीटर तक आप यहाँ पर पानी को इकट्ठा कर रहे हैं। Its reservoir back water spread up to 150 kilometre back from the Polavaram dam. Dam से 150 किलोमीटर तक जो पानी है वो यहाँ पर आपका स्टोर किया जाएगा। दस बैक वाटर जो यहाँ पर पानी 150 किलोमीटर तक इकट्ठा हुआ वो आपका छत्तीसगढ़ तक इकट्ठा हो रहा है, उड़ीसा तक इकट्ठा हो रहा है। तो जो छत्तीसगढ़ उड़ीसा में रहने वाले लोग हैं उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत देखने के लिए मिल रही है। ये तो एक बेसिक इशू हो गया, अभी हम इसमें और भी चीज़ें जानेंगे। उससे पहले यहाँ पर कुछ चीज़ें देख लेते हैं। एक टर्म निकल के आई जिसका नाम है कोफर डैम। ओके, इस टर्म के बारे में पता होना चाहिए। एक coffer dam is a temporary water tight enclosure build. Okay, पहली बात तो ये एक टेम्पररी है, कोई परमानेंट सेटलमेंट नहीं है। ओके, ये एक टेम्पररी वाटर टाइट एनक्लोजर है build to expose the bed of water body for the construction of a permanent structure and to cause water to spill along the river bank on either side. देखिए, जब आप एक यहाँ पर आप डैम बना रहे हैं तो डैम बनाने के लिए आपको जो वाटर है, जो आपकी रिवर है, उसका आपको बॉटम चाहिएगा। तो उस बॉटम पे आप ऐसा कंक्रीट तो लगा नहीं सकते जब तक पानी बहता रहेगा। तो एक आप ऐसा स्ट्रक्चर लगा देते हो जिससे कुछ समय के लिए पानी रुक जाए और वहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम चल सके। ओके, जैसे ही कंस्ट्रक्शन का काम हुआ, आपने वहाँ पर सीमेंट वगैरह लगा दिया, वो सूख भी गया, उसके बाद में वाटर यहाँ पर आपका जो है वो छोड़ दिया जाता है और इस डैम को ख़त्म कर दिया जाता है क्योंकि ये एक टेम्परेरी डैम है। ओके, तो हम एक परमानेंट स्ट्रक्चर बनाने की बात कर रहे हैं और उसके लिए एक टेम्पररी डैम बनाया गया है जिसका नाम है कोफर डैम। ओके, तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखें कि इस ये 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 पूरी की पूरी जो टर्म है ये इस चीज़ को डिफाइन करती है, कहीं नहीं मिलेगी, ये सिर्फ इसी इन्हीं जगहों पर देखने के लिए मिलती है। ओके, कहीं नहीं मिलेगी मतलब मतलब कि बुक्स वगैरह में आपको ऐसे जनरली देखने के लिए नहीं मिलता और ये मैगजीन वगैरह के अंदर ही ये चीज़ें कवर होती हैं। और एक तो एक तो चीज़ यहाँ पर ये हो गई। अब पोलावरम डैम का इशू अगर हम देखें देखिए यहाँ पर ही आपका पोलावरम डैम बन रहा है, इमेज देखिए, ठीक है, ये रहा आपका पोलावरम डैम साइट और इसके 150 किलोमीटर तक पीछे तक आपका जो वाटर है वो स्टोर किया जा रहा है। और ये जितना भी रेड रेड कलर का एरिया देख रहे हैं आप, ठीक है, ये जितना भी आप रेड कलर का एरिया देख रहे हैं ये सब रिजर्वॉयर के रूप में यहाँ पर तैयार किया जाएगा। अब गौर फरमाइए, अगर आपको दिख रहा हो तो ये चीज़ आपकी उड़ीसा में जा रही है और ये चीज़ आपकी छत्तीसगढ़ में भी जा रही है। तो दोनों जगह के जो रहने वाले लोग हैं इस इलाके के अंदर, उनको काफ़ी नुकसान पहुंच रहा है। Polavaram dam will displace the largest number of people in India's history of irrigation project. Irrigation project के अंदर आपका देखो डिस्प्लेस, डिस्प्लेसमेंट तो होता है, जो भी लोग वहाँ पर रह रहे होंगे उनको हटा तो दिया जाता है, हर बार ऐसा ही होता है, लेकिन इस बार हिस्ट्री का सबसे बड़ा डिस्प्लेसमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। Okay, Polavaram dam will displace, जो कि जनरली होता ही होता है, द लार्जेस्ट नंबर, सबसे बड़ा नंबर ये यहाँ पर होगा people in India history of irrigation project. Irrigation project में आज तक इतना बड़ा डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ। कितने लोग डिस्प्लेस होंगे? लगभग एक लाख छः हज़ार के करीब लोग डिस्प्लेस होंगे। ये टोटल फैमिलीज़ बनती हैं सत्तर हज़ार के करीब, और फैमिलीज़ जिनको रिहेबिलिटेट कर दिया गया है अब तक वो हैं सिर्फ छः हज़ार। ओके, तो बाकी की जो फैमिली है उनका क्या हुआ? ओके, टोटल रिहेबिलिटेशन कॉलोनीज़ बनाई गई हैं 213 और रिहेबिलिटेशन कॉलोनीज़ जो कंप्लीट हो चुकी हैं वो हैं कुल 26। ओके, तो ये चीज़ यहाँ पर बताने की बात हो रही है। आप देखें आर्टिकल में लिखा हुआ था फ्रॉम हेवन टू हेल, ये लोग अपने घर में रहते थे, this is called heaven. Okay, तो आपका जो आपका होम है उसको स्वर्ग ही कहा जाता है, हेवन ही कहा जाता है। और अब इनको डिस्प्लेस कर दिया है, और डिस्प्लेस करने के बाद ऐसी जगह पर ले जाया जा रहा है जहाँ पर कोई सुविधा नहीं मिल रही है। ओके, मैं अभी दिखाता हूँ आपको। जैसे ये है आपका एक टेम्पररी स्कूल यहाँ पर चलाया जा रहा है by resident itself. Okay, rehabilitation colony जहाँ पर भी बनाई गई है वहाँ पर खुद ही यहाँ पर चलाया जा रहा है। अभी पहले इन सब चीज़ों का इंतजाम हो जाना चाहिए था, उसके बाद में डैम यहाँ पर आपका ओपन होना चाहिए था। आप यहाँ पर देखेंगे कि ये जितनी चीज़ें लिखी हुई हैं ये सब आपके, अ, अ, बेसिकली जो, अ, इतना सारा पैसा यहाँ पर लिखा हुआ है, इतना सारा अमाउंट वगैरह लिखे हुए हैं। ओके, ये सब अमाउंट नहीं पढ़ने, बताने की बात क्या हो रही है, बताने की बात ये हो रही है कि देखिए लिखा हुआ है ये किसी का नाम है। Okay, and his younger brother, उसके यंगर ब्रदर ने फील किया चीटेड बाय द गवर्नमेंट। ये ऐसा फील कर रहे हैं कि गवर्नमेंट ने इनके साथ धोखा किया है। देखिए feel cheated by the government, alright. तो दे लॉस्ट देयर विलेज, इन्होंने अपना गांव खो दिया, एंड द एडजॉइनिंग फॉरेस्ट, अपने फॉरेस्ट जो इनके स-, अ, बराबर में थे वो खो दिए। In 2015 to carry tunnel construction to carry water from the dam for irrigation. तो इन्होंने ये चीज़ खो दी। ऐसे ही आगे बताया गया है बहुत सारे लोग हैं जो अच्छा खासा यहाँ पर अर्निंग करते थे, लेकिन अब उनकी अर्निंग यहाँ पर नहीं बची। फार्मर्स को जो कंपनसेशन है वो भी ढंग से यहाँ पर नहीं मिल रहा है। और आप यहाँ पर देखेंगे इस इमेज के अंदर देखिए लिखा हुआ है, एक नाम लिखा हुआ है, who use to fishing with her husband. और ह-, अ, आप ये जब फिशिंग करने के लिए जाते थे तब अच्छी खासी अर्निंग यहाँ पर होती थी। अब क्या है कि इनके जो हस्बैंड हैं इनको यहाँ पर 70 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है फिशिंग करने के लिए। बात समझ में आई आपको? तो ये कोई छोटी मोटी दिक्कतें नहीं है। आप सोच के देखो कि आपके घर का कोई मेंबर 70 किलोमीटर दूर फिशिंग करने के लिए जा रहे हैं। ओके, तो ये चीज़ यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी आपको।
जो गौर देखिए the government compensation is a joke, जो गवर्नमेंट कंपनसेट कर रही है वो भी कुछ अच्छा नहीं है। ओके, देखिए सात लाख रुपए यहाँ पर इन, इनको मिले और इसमें से आपका बहुत सारा तो ऐसा है कि अपने घर की सुविधा के लिए ही यहाँ पर ख़त्म कर दिया जा रहा है। ओके, तो ये चीज़ भी ध्यान रखो। जैसे उन्होंने रिहेबिलिटेशन कैंप वगैरह अवेलेबल करा दिया, आपको हाउस भी अवेलेबल करा दिया, लेकिन उसमें सारी सुविधाएँ तो नहीं होंगी ना। वो सारी सुविधाएँ हासिल करने में ये सारा का सारा जो पैसा है वो यहाँ पर आपका खर्च हो जाना है। ये चीज़ आपको यहाँ पर बतानी थी। आप थोड़ी सी परेशानियों को समझिए कि इसमें ये क्या-क्या परेशानियाँ आ रही हैं, ये प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा सा यहाँ पर पढ़िए और क्या-क्या दिक्कतें हैं उनको भी जानिए। उसके अलावा ये आर्टिकल आ जाता है और इस आर्टिकल के अंदर में बताया गया है बिटर स्वीट के बारे में। देखिए यूपी के अंदर जगह है आगरा। आगरा में दो ही चीज़ें फेमस हैं, एक आगरा का पेठा फेमस है और एक आगरा का जो है वो ताजमहल फेमस है। ओके, तो आगरा को ताज नगरी कहते हैं और आगरा को पेठा नगरी भी कहते हैं। ओके, तो ताजमहल तो ठीक है, पेठा की बात यहाँ पर की जा रही है। The petha production in Agra, देखिए यूपी में जो one district one product scheme चली हुई है उसमें आगरा से पेठा को यहाँ पर चुना गया है वन वन प्रोडक्ट के रूप में। ओके, तो आगरा का जो पेठा है वो यहाँ पर तैयार किया जाता है, बहुत फेमस होता है। लेकिन इसके पीछे कुछ चैलेंजेस देखने के लिए आ रहे हैं कि जब पेठा बन जाता है तो एक वेस्ट यहाँ पर रह जाता है और पॉल्यूशन भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हो रहा है और इस पॉल्यूशन की वजह से जो आपका ताजमहल है और उस पर भी थोड़ा सा असर यहाँ पर बताया जा रहा है। ओके, तो देखो पिछली बार हमने गुड़ के बारे में बात की थी इससे पिछली मैगजीन में कि जो गुड़ मैन्युफैक्चरर हैं जो विलेज लेवल पर वर्क कर रहे हैं वहाँ किस तरीके से दिक्कत हो रही है। यहाँ पर बात की गई है पेठा के बारे में, ओके, कि पेठा मैन्युफैक्चरर्स किस तरीके से जो पॉल्यूशन में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। ओके, तो इस स्मॉल इंडस्ट्री हो लार्ज इंडस्ट्री हो, हर चीज़ को फोकस यहाँ पर किया जा रहा है। ऑलराइट, इसके अंदर ज़्यादा नहीं जाएंगे। आप सोचिए कि आ, कोई क्वेश्चन नहीं बनता कि पेठा किस तरीके से यहाँ पर चीज़ों को कर रहे हैं वगैरह वगैरह काम हो रहे हैं। ओके, जस्ट ए व्यू हम यहाँ पर लेंगे। आगरा आप जानते ताजमहल वहाँ पर है, साथ ही साथ वहाँ का पेठा भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है। ओके, तो the recipe of Agra का petha is believed to have slipped out of the royal kitchen of the Mughal emperor Shahjahan. तो ऐसा माना जाता है कि शाहजहाँ के किचन से ये चीज़ें निकल करके आई हैं और उत्तर प्रदेश के अंदर ये सब चीज़ें फेमस हैं। ऑलराइट, तो अंटिल 2013, 2013 तक there were over 700 big and small unit manufacturers of sweet, लगभग 700 के करीब मैन्युफैक्चरर्स यहाँ पर थे। ओके, बट अभी आप यहाँ पर देखें तो नंबर बढ़ चुका है और लगभग 1500 के करीब लोग यहाँ पर हो चुके हैं। ये सी एस ई के द्वारा यहाँ पर सर्वे किया गया और इस सर्वे के अंदर पता चला काफ़ी सारी चीज़ें देखने के लिए मिली। Although regarded as the purest form of sweet by the local residents, local जो लोग हैं वो इसको प्योरेस्ट फॉर्म बताते हैं। Given that is primary is ingredient and just fruit, इसमें सिर्फ शुगर होता है, फ्रूट है, शुगर है और वाटर यहाँ पर है। And petha leaves behind a plethora of waste, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो वेस्ट जनरेशन की है और साथ ही साथ पॉल्यूशन की प्रॉब्लम भी यहाँ पर है। Agra can not aim to eliminate its waste, Agra अपना जो वेस्ट है उसको एलिमिनेट नहीं कर पा रहा है और अपने रेसिडेंट्स को प्रोटेक्ट भी नहीं कर पा रहा है। एंड द मॉन्यूमेंट, जो कि बेसिकली सबसे बड़ा टूरिज्म स्पॉट आपको देखने के लिए मिल जाएगा यूपी के अंदर, without looking for sustainable ways, कि उसकी भी कुछ यहाँ पर बात नहीं की जा रही है। ओके, अब जनरली इस आर्टिकल को ख़त्म करते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। ये आपको सारा का सारा वेस्ट देखने के लिए मिलेगा। लिखा हुआ है कि दो तरीके का वेस्ट जनरेट होता है, एक होता है रॉ वेस्ट और एक होता है आपका पेठा वेस्ट। ओके, तो raw waste which includes the peel. Okay, देखिए ये जो बनता है ये आपका जो लौकी होती है ना, ठीक है, जिसको आप कद्दू भी कहते हैं, उससे यहाँ पर ये पेठा बनता है। ओके, और इस पेठे का जो वेस्ट है वो यहाँ पर क्रिएट होता है। पील्स हैं, पल्प्स हैं ऑफ ऐश गॉर्ड। ओके, तो इसको यहाँ पर ये कहते होंगे। Okay, and the petha that is left unconsumed, और जो पेठा यहाँ पर अनकंज्यूम्ड रह जाता है और उसकी शेल्फ लाइफ ख़त्म हो जाती है, वो सारा का सारा वेस्ट इस तरीके से जनरेट होता है और उसको डिस्पोज भी नहीं किया जा रहा है। दूसरी कैटेगरी का वेस्ट है the portion of petha waste as sweet is usually made to demand, demand के बेस पर ये आपका तैयार किया जाता है। और some sixty percent of the fruit is wasted during manufacturing, और मैन्युफैक्चरिंग के दौरान जिस फ्रूट से ये बनाया जाता है उस फ्रूट का सिक्सटी परसेंट हिस्सा बेकार हो जाता है, और जो सिक्सटी परसेंट हिस्सा बेकार हुआ वो सब आपका वेस्ट के अंदर यहाँ पर चला जाता है। और इस तरीके से आप देखेंगे कि भारी मात्रा में दिक्कतें हैं। With irregular pickups, regular pickups नहीं है म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा। Raw petha waste is often dumped openly, openly इसको डंप कर दिया जाता है, attracting disease laden vectors. Okay, तो वही बीमारियाँ और ये सब चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। इसके ऊपर फिर पीएचडी भी कराई गई थी, आपको नहीं लगता कि हमें यहाँ पर पीएचडी करना चाहिए। ओके, तो इतना आपको यहाँ से पता होना चाहिए था, बस जस्ट अ प्रॉब्लम, और कोई बड़ी प्रॉब्लम भी नहीं है हमारी UPSC के हिसाब से, ऐसी बड़ी प्रॉब्लम्स हमारे पास मौजूद हैं। ओके, तो जस्ट अ व्यू हमने यहाँ पर इसको लेना था, हमने देखा। उसके बाद आगे चलते हैं, और आगे चलने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, जैसा मैगजीन के सामने लिखा हुआ था नेट रिजल्ट, और इसमें आपको बताया था इन ए वार्मिंग वर्ल्ड, जैसा कि इंडिया यहाँ पर है और पूरी दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग के कारण भी हो रहा है, मॉस्क्यूटो बॉर्न इलनेसेस बढ़ती चली जा रही हैं और अब ये सीजनल नहीं रही, अब लगातार यहाँ पर देखने के लिए मिल रही हैं। पहले होता था कि एक सीज़न में ही पर्टिकुलर बीमारी आती थी, लेकिन अभी ऐसा नहीं है। अब ये सब प्रॉब्लम्स जो है वो बारह महीने यहाँ पर देखने के लिए मिल रही हैं। ओके, तो ये जो आपका नेट की बात यहाँ पर की गई थी, उसमें बताया गया था कि जो मलेरिया बॉर्न डिजीज़ हैं वो बढ़ रही हैं और स्पेशली जीका वायरस को यहाँ पर आपका एक्सप्लेन किया गया था। ओके, अब आप देखो कि मैगज़ीन के अंदर जो चीज़ें दिखाई गई थी वो इस तरीके की थी। और राइट, इन्होंने सब कुछ बताया था कि पर्टिकुलर किस राज्य में कितने केसेस बढ़ रहे हैं। मैं डालता हूँ जानबूझ के ताकि आपको पता लगे कि हाँ ये चीज़ें काम की नहीं थी, इसीलिए इनको हटा दिया गया। ओके, ये सब चीज़ें आपके काम की नहीं थी। ऑलराइट, तो यहाँ से कुछ पॉइंट्स निकल करके आते हैं जिनको थोड़ा सा सिंथेसाइज करके यहाँ पर डाला गया है। देखिए ये सब चीज़ें दी गई हैं कि कौन से देश में कितना, इतना पीएचडी नहीं करना जीका वायरस के बारे में। हाँ, यहाँ पर कुछ पॉइंट लिखे हुए थे जिनको मैं उठा करके आपका उनको दो चार स्लाइडों के अंदर यहाँ पर भरा हूँ। ओके, तो इस चीज़ को आप यहाँ पर ध्यान में दें कि इंपॉर्टेंट चीज़ें हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं। लिखा हुआ है जीका वायरस एक्सप्लेन्ड, और जीका वायरस एक्सप्लेन के अंदर साफ साफ लिखा हुआ है जो जीका वायरस है उसके केसेस आपको देखने के लिए मिलेंगे, पूरे इंडिया में मिले, और उत्तर प्रदेश का जो कानपुर है वहाँ पर सबसे ज़्यादा केसेस देखने के मिले, लगभग सौ से ज़्यादा केस आपको जीका वायरस के देखने के लिए मिले। ओके, पूरी दुनिया इससे परेशान है और अगला पेंडेमिक यही डिक्लेयर किया जा सकता है। Okay, what is Zika, where it was first detected, how worrisome it is India, and इस चीज़ को यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। जीका वायरस सबसे पहले आइसोलेट किया गया था फ्रॉम रीसस मंकी, युगांडा की जीका फॉरेस्ट में 1947 में इसको डिक्लेयर किया गया था। ओके, और ह्यूमंस में इसको 1952 के अंदर जो है वो डिटेक्ट किया गया। अगले पाँच दशकों के अंदर सिर्फ और सिर्फ पंद्रह केसेस रिपोर्ट हुए अफ्रीका में और एशिया के अंदर। ओके, सिर्फ पंद्रह केसेस, तो कोई बड़ी चिंता की बात यहाँ पर नहीं थी। ओके, फिर ये बढ़ना शुरू हुआ, there was a massive spread of zoonotic disease. ठीक है, इसका यहाँ पर फिर प्रसार शुरू हुआ और ये प्रसार हुआ इन यैप, जो कि एक आइलैंड ग्रुप है इन वेस्टर्न पैसिफिक। 2007 में ये सब चीज़ें बढ़नी शुरू हुई। द वायरस फिर अलग दूसरी पैसिफिक कंट्रीज इस आइलैंड पे यहाँ पर फैला और आपको देखने के लिए मिलेगा कि ब्राज़ील इससे बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुआ, साउथ अमेरिका है, सेंट्रल अमेरिका, मैक्सिको, कैरिबियन, इन सभी जगहों पर ये वायरस यहाँ पर फैला। W H O World Health Organization ने एक फरवरी 2016 को इस जीका वायरस को, क्योंकि इसके केसेस बहुत ज़्यादा यहाँ पर बढ़ रहे थे, तो इसको public health emergency of international concern declare कर दिया। ओके, वायरस के कुछ सिम्टम्स हैं, वायरस के कुछ सिम्टम्स में आप देख सकते हैं माइल्ड फीवर, एसिस, रैसेस, कंजक्टिवाइटिस, ये सब चीज़ें कुछ वायरस के जो आपको देखने के लिए मिलेगा कि कुछ कॉजेज़ हैं। बट 2016 में एक बहुत ही भयंकर कोज यहाँ पर निकल के आया, बहुत ही घातक जो आउटकम यहाँ पर निकल के आया कि जीका वायरस से माइक्रोसिफेली की कंडीशंस हो सकती हैं। माइक्रोसिफेली की कंडीशंस आपको पता होनी चाहिए। इस माइक्रोसिफेली के अंदर जो आपका फीटस है, जो आपके जो प्रेग्नेंट वुमेन के अंदर में होता है, ओके, वहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि जो बच्चा है, जो चाइल्ड है, उसका हेड अंडर डेवलप रह जाता है, हेड पूरी तरीके से डेवलप नहीं हो पाता और ब्रेन डिफेक्ट देखने के लिए मिलते हैं। जो आपका ब्रेन है उसका साइज़ यहाँ पर बहुत ही छोटा हो जाता है और इस तरीके के चिल्ड्रंस यहाँ पर जीका वायरस के कारण होते हैं अगर जीका वायरस का इन्फेक्शन प्रेगनेंसी के दौरान यहाँ पर वुमेन में हो जाता है तो। ओके, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि माइक्रोसेफेली कंडीशन क्या होती है। इसके अलावा गुलियन बारे सिंड्रोम भी यहाँ पर हो जाता है जिसमें आपको पैरालिसिस तक की सिचुएशंस हो सकती हैं। ये एक न्यूरोलॉजिकल डिजीज़ के रूप में है। ओके, ये चीज़ें हैं।
ब्राज़ील के अंदर ये फैला, ब्राज़ील के अंदर लगभग 2600 केस निकले, किसके? माइक्रोसिफेली के। ऑलराइट, याद रखना भाई इस कंडीशन को। ऑलराइट, तो ब्राज़ील के अंदर ये स्ट्रेन यहाँ पर सर्कुलेट होता रहा और यहाँ से सबसे ज़्यादा माइक्रोसिफेली के केसेस देखने के लिए मिले। Prevalence studies on Zika virus carries out nineteen fifty to fifty three में national institute of virology Pune ने इसके ऊपर रिसर्च यहाँ पर शुरू कर दी और इसमें यहाँ पर पता चला कि ह्यूमंस में भी एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट होती हैं in several parts in coastal and western India. तो coastal cent sorry central and western India में कुछ हद तक ह्यूमंस में एंटीबॉडीज़ की प्रेजेंस भी देखने के लिए मिली। जीका वायरस स्प्रेड होता है एजिड एडीज़ इजिप्टी के द्वारा और एडीज़ एल्बोपिक्टस मॉस्किटोज के द्वारा। It can transmitted through blood transfusion, blood transfusion के द्वारा ये ट्रांसमिट हो सकता है, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के द्वारा हो सकता है या बाय एक्सपोजर टू यूरिन, इन सब चीज़ों के द्वारा ये आपका एक्सपोज हो सकता है। ओके, ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। और इससे पहले जीका वायरस के केसेस भी देखने के लिए मिले हैं कि 2018 में जयपुर राजस्थान में जीका के केसेस यहाँ पर फैले थे और ये सब चीज़ें भी आप यहाँ पर ध्यान में रखें। ये चीज़ें हिंदी में यहाँ पर मैंने डाली हैं, आप चाहें तो इसको खुद से पढ़ सकते हैं। पूरी की पूरी स्लाइड इंपॉर्टेंट है, इसलिए इग्नोर ना करें। ये सब चीज़ें आपकी इस मैगज़ीन के अंदर में कवर की गई हैं। नवंबर 2021 की मैगज़ीन है। पूरा का पूरा यहाँ पर आप देखो कि सारी news related to health, science and tech, agriculture, इन सब चीज़ों से रिलेटेड न्यूज़ कवर कर दी गई हैं। आपको इसको ज़रूर से देखना चाहिए, बहुत कुछ जानने के लिए मिलेगा। इसके अलावा हम ये सब चीज़ें पढ़ने के लिए नहीं बैठेंगे जैसा कि आपको बताया गया। ओके, तो ये चीज़ है कि इतना यहाँ से जो भी एक दो पॉइंट निकल करके आया है एग्जाम के काम का, वो हमने यहाँ पर पढ़ा। उसके अलावा लिखा हुआ है अगला आर्टिकल डेडलॉक इन पाक वे। तो आपको पता है कि पाक की खाड़ी कहाँ पर है, तो पाक की जो वे है वो यहाँ पर आपको इंडिया श्रीलंका के बीच में मिल जाएगी। और इंडिया श्रीलंका में इश्यूज़ जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। सबसे पहला तो इशू तमिल इश्यूज़ है, ओके, उसको डिस्कस नहीं करते हैं। दूसरा सबसे बड़ा इशूज़ है फिशिंग कन्फ्लिक्ट के ऊपर कि जो पाक वे है वहाँ पर आपको फिशिंग भारी मात्रा में मिल जाएगी। ओके, जो आपके मछुआरे हैं वो काफ़ी भारी मात्रा में मिलेंगे, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि इंडिया की साइड में फ़िश नहीं मिलती हैं तो आपको जो आपका मैरीटाइम बॉर्डर है इंडिया और श्रीलंका के बीच में उसको क्रॉस करके दूसरी साइड जाना पड़ता है और उससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स यहाँ पर आ जाती हैं। Okay, India Sri Lanka fishing conflict sign no sign of abatement, तो कोई भी यहाँ पर आपको रियायत देखने के लिए नहीं मिल रही है। As efforts to phase out destructive trawling practices show little progress. तो uh, सरकारें क्या हैं दोनों तरफ की, uh, आपकी जो थ्रोलिंग प्रैक्टिसेस है, थ्रोलिंग प्रैक्टिसेस आप समझो कि ये एक तरीके का नेट वाली जो प्रैक्टिस है, नेट का यूज़ करके जो भारी मात्रा में मछलियों को पकड़ा जाता है वो डिस्ट्रक्टिव वे में उन, उन सभी प्रैक्टिसेस को बंद करना चाहती है, लेकिन बंद करने के लिए जो प्रोग्रेस है वो, वो काफ़ी ज़्यादा धीरे चल रही है, तो मज़ा नहीं आ रहा। ओके, इस चीज़ को यहाँ पर देखते हैं।
तो ये तो बेसिक इशू यहाँ पर आपका हो गया। और एमंग द बोट्स ये सब छोड़ते हैं, यहाँ से आते हैं। Such sites are common in neighbouring Thanjavur और बेसिकली जो तमिलनाडु वाले इलाके हैं वहाँ पर ये सब चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। Where of fishers depend on the rich aquatic resources. Tamil Nadu वगैरह के रीजन में आपको देखने के लिए मिलेगा कि जो फिशर्स हैं वो एक्वेटिक रिसोर्सेज के लिए पाक वे पर आधारित हैं। पाक वे मैंने आपको बताया कि क्या चीज़ है। एंड uh, ये जो पाक वे है ये आपका लगभग पंद्रह हज़ार स्क्वायर किलोमीटर की नैरो स्ट्रिप है of water separating India and Sri Lanka. India और श्रीलंका को सेपरेट करने का काम यहाँ पर करती है। अगर हम तमिलनाडु फिशरीज डिपार्टमेंट की यहाँ पर बात करें तो स्टेट में लगभग 6000 के करीब थ्रोलर्स यहाँ पर हैं जो कि डिस्ट्रक्टिव वे में फिशिंग को प्रमोट करते हैं या फिर फिश जो है वो यहाँ पर पकड़ते हैं। Okay, more than two thousand, दो हज़ार इसमें से ऐसे हैं from the four districts alone. चार डिस्ट्रिक्ट्स, अकेले चार डिस्ट्रिक्ट्स में से ही 2000 लोग यहाँ पर आते हैं। Right, then go out into the bay, फिर वो आपकी पार्क वे में जाते हैं to drag a large net, एक बड़ा सा नेट लेकर के along the ocean floor to catch the target fish. Okay, तो पूरा जो आपको जिस भी तरीके की फ़िश यहाँ पर कैच करनी हो, अलग-अलग तरीके की फ़िश होती हैं, ओके, उस तरीके की फ़िश को पकड़ने के लिए सब लोग यहाँ पर जाते हैं। थ्रो बॉटम थ्रोलिंग, तो इस तरीके से बॉटम थ्रोलिंग करते हैं, मतलब ओशन के फ्लोर पर जा कर के आप इन चीज़ों को पकड़ते हैं। इससे क्या है कि कोरल्स डिस्ट्रॉय होते हैं, destroys coral reef and cause irreversible impact of on benthic community, और जो आपकी ओशन फ्लोर की कम्युनिटी है उस पर भी असर यहाँ पर पड़ता है। ओके, तो गवर्नमेंट क्या है कि हैज़ एनकरेज, प्रमोट कर चुकी है इन सब चीज़ों को। Trawling in Palk Bay since the mid nineteen sixties में हमने uh, ये चीज़ प्रमोट की थी और उसका ही असर दिख रहा है कि कोरल रीफ वगैरह डिस्ट्रॉय यहाँ पर हो रहे हैं। थ्रू लोन्स, सब्सिडीज़, लोन्स भी प्रोवाइड किए थे सरकार ने, सब्सिडीज़ भी प्रोवाइड की थी, और इस तरीके से आप देखोगे कि बे की हालत बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। ये कुछ एनवायरमेंटल चीज़ें यहाँ पर हो गई। लिखा हुआ है फेलियर टू लॉन्च। इंडिया ने यहाँ पर प्रमो प्रॉमिस किया था कि फेज़ आउट करेंगे थ्रोलर्स को फ्रॉम पार्कवे, पार्कवे से थ्रोलर्स को यहाँ पर हटाएंगे, उनको कोई अल्टरनेटिव लाइवलीहुड यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे ताकि एनवायरमेंटल जो प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट किया जा सके। श्रीलंका के साथ मीटिंग करके ये सब बात कही थी। 2017 में यूनियन गवर्नमेंट ने लॉन्च किया diversification of trawl fishing boat from Palk Strait into deep sea fishing boats. Okay, ये चीज़ आप यहाँ पर देखें कि जो आपकी थ्रोल फिशिंग बोट्स हैं उनको यहाँ पर ख़त्म करना है। ओके, और अलग तरीके से जो काम यहाँ पर करना है। और द पार्क वे स्कीम इन्होंने यहाँ पर लॉन्च की थी, और जो 2000 फिशर फोक्स हैं जो कि चार डिस्ट्रिक्ट में से आते हैं उनके लिए। ओके, ये सब काम यहाँ पर होने थे। एक सम दिया जाना था, उसके लिए 1600 करोड़ रुपए का टारगेट यहाँ पर रखा गया, और इसके लिए उनको अलग तरीके की सुविधा प्रोवाइड कराने के लिए कि डिस्ट्रक्टिव तरीके से काम ना हो, बेसिकली नेट बेस्ड काम ना हो, जो आप जो नेट है उसको ले जाते हैं ना डीप ओशन में, उसके बेस पर काम ना हो, अलग तरीके से काम हो, तो उसके लिए लॉन्ग लाइन लाइनर कम गिल नेटर बोट्स यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराई जानी थी। इसकी कॉस्ट 80 लाख रुपए की थी। डीप सी फिशिंग के लिए यहाँ पर काम किया गया। ओके, फिर से इसको प्रमोट करने की बात हुई। देखिए जो फिशर फॉक्स हैं उनको फिशिंग के अलावा कुछ और आप यहाँ पर नहीं कराएंगे, तो फिशिंग आपकी सस्टेनेबल हो इस चीज़ की तरफ फोकस कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप इस चीज़ को प्रमोट कर सकते हैं। तो इस चीज़ को प्रमोट करने के लिए 80 लाख रुपए का एक व्हीकल लॉन्च किया गया, जो कि जो आपके 2000 फार्मर्स हैं उनको यहाँ पर दिया जाएगा। इसकी कीमत 80 लाख रुपए है। इस 80 लाख में से 56 लाख जो है वो आपकी यूनियन सरकार देगी, स्टेट सरकार देगी। ओके, और जो 16 लाख है वो आपका लोन से आएगा और बाकी का 8 लाख जो है वो किसान को पे कर, वो किसान करूँ फिशर्स को पे करना पड़ेगा। ओके, तो ऐसा सब 2000 के लिए यहाँ पर लॉन्च किया गया था ताकि फिशिंग को सस्टेनेबल बनाया जा सके, अनसस्टेनेबल ना हो और जो मराइन इकोसिस्टम है उस पर भी नुकसान ना हो। Over the years as the resources on the Indian side of Palk Bay, जैसा कि बताया कि पाकवे दो साइड है, एक आपकी श्रीलंका की साइड हो गई, एक आपकी इंडिया की साइड हो गई, ये मैरीटाइम बॉर्डर यहाँ पर हो गया। तो जो आपका मैरीटाइम बॉर्डर है, अगर इंडिया की साइड में रिसोर्सेज कम हो जाते हैं तो थ्रोलर्स जो हैं वो आपकी इंडिया श्रीलंका मैरीटाइम बॉर्डर को क्रॉस कर जाते हैं और अदर साइड पर, जिससे कि ये प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलती हैं। ओके, तो ये चीज़ आप यहाँ पर देखें। <clears throat> उसके अलावा हाउएवर द स्कीम ये आपकी चली नहीं, 80 लाख की बोट है। ओके, 56 लाख आपको सरकार देगी, 16 लाख आपके यहाँ से आएंगे लोन से, और बाकी के जो आपकी 8-6 लाख यहाँ पर बचते हैं, ओके, और 8 लाख जो भी आपके बचते हैं वो आपको खुद से यहाँ पर लगाने पड़ेंगे। तो ऐसी जब छोटी प्रॉब्लम चल रही है, आपको पता है कि आपको सिर्फ प्रॉब्लम के बारे में पता होनी चाहिए। ओके, प्रॉब्लम के बारे में पता होना चाहिए और पता है कि ये तो हमें पता ही है कि स्कीम कोई भी अच्छी नहीं चल रही है इस तरीके की। ओके, <clears throat> सिर्फ और सिर्फ 45 बोट यहाँ पर बांटी गई हैं, जबकि 2000 बोट यहाँ पर बांटनी चाहिए थी। ठीक है, प्रॉब्लम पता चली आपको यहाँ पर। The trawlers cost only about 10 lakh, और जो यूनियन के 56 लाख यहाँ पर मिलने थे उसके 10 लाख यहाँ पर मिले हैं, बताइए। ओके, तो ये भी प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिलेगी। उसके अलावा कुछ और प्रॉब्लम्स भी हैं, जो सुझाव यहाँ पर दिया गया है वो दिया गया है। सुझाव में लिखा है कि Palk Bay should be turn into a common heritage, इसको हेरिटेज डिक्लेयर कर दो, belonging to India and Sri Lanka. Okay, तो ये पाक वे अथॉरिटी अभी बनी भी नहीं है, पाक वे अथॉरिटी नहीं है। तो जो ये बता रहे हैं, इन्होंने कहा है कि एक पाक वे अथॉरिटी होनी चाहिए जिसके अंदर फिशरीज से रिलेटेड एक्सपर्ट्स होने चाहिए, मैरीन इकोलॉजिस्ट होने चाहिए, फिशरीज रिप्रेजेंटेटिव्स होने चाहिए, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होने चाहिए, और इस तरीके से हम एक पाक वे अथॉरिटी यहाँ पर तैयार कर सकते हैं जो इन सब मुद्दों पर ध्यान देगी और इसको एक कॉमन हेरिटेज डिक्लेयर किया जा सकता है। ओके, कुछ सुझाव भी आपको पता होने चाहिए, वो यहाँ पर लिखे हुए हैं। ओके, ये अथॉरिटी देखेगी कि सस्टेनेबल तरीके से फिशिंग किस तरीके से हो, कौन से इक्विपमेंट सस्टेनेबल हैं, किस तरीके से फिश को यहाँ पर आपको पकड़ना है, वगैरह वगैरह चीज़ें। ओके, तो इस तरीके से जो डिस्प्यूट है इंडिया श्रीलंका के बीच में, इसको कम किया जा सकता है। इतना आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए।
उसके बाद टेंटलाइजिंग वेट, हिमालयन जो एरियाज़ हैं वहाँ पर हम उगाने की बात कर रहे हैं असाफोइटिडा के प्लांट्स, हींग आपको हिंदी में पता होगा, हींग के प्लांट्स उगाने की बात कर रहे हैं, लेकिन उसके अंदर कुछ चुनौतियाँ देखने के लिए मिल रही हैं। Okay, as Himalayan farmers grow the country's first asafoetida plants, changing weather patterns to play spoil sports, लेकिन इसमें प्रॉब्लम्स आपको नज़र आ रही हैं। हींग इंडिया में नहीं उगाई जाती है। इंडिया को देखिए, इंडिया ने इसको इम्पोर्ट किया है और इम्पोर्ट करने के बाद इसको उगा रहे हैं हम हिमालयन रीजन में, क्योंकि वहाँ पर कोल्ड जो वातावरण चाहिए हींग के लिए वो अवेलेबल हो जाता है। ओके, यहाँ पर देखें, although asafoetida has a long history of use in India, India में यूज़ होता है, ऑब्वियसली बात है, both as a flavouring agent and folk medicine में भी यूज़ होता है और हर जगह यूज़ होता है। ये इंपोर्ट किया जाता है from Mediterranean region of central and East Asia. याद रखना कहाँ से इंपोर्ट किया जाता है, तो इंपोर्ट किया जाता है मेडिटेरेनियन रीजन से सेंट्रल ईस्ट एशिया के अंदर, जहाँ पर कोल्ड एरिड रीजन आपको देखने के मिलते हैं। हींग के लिए याद रखना कोल्ड एनवायरनमेंट चाहिए, एरिड होना चाहिए। ओके, तो ये चीज़ ड्राई नहीं, ओके, तो एरिड यहाँ पर आपका रीज़न होना चाहिए। Offer a suitable environment for a plant to thrive in the wild, तो इस तरीके से आपका यहाँ पर काम होता है। इंडिया में ये नहीं उगता था, इसलिए 2019-20 में हमने 1540 टन इंपोर्ट किया अनप्रोसेस्ड असाफोटिडा ईरान से, अफगानिस्तान से, उज्बेकिस्तान से, और यहाँ पर हमने ला करके इसको इंडिजिनियसली बोना यहाँ पर शुरू किया और ये सब काम यहाँ पर शुरू हुए। हिमाचल प्रदेश के अंदर जो कंडीशंस हैं वो कुछ ऐसी ही देखी कि कोल्ड डेजर्ट था। ओके, असाफोटिडा की अगर हम बात करें तो कोल्ड एरियाज़ में उगता है और ड्राई कंडीशंस होनी चाहिए। तो हिमाचल प्रदेश के अंदर हमें ऐसे ही एरियाज़ देखने के मिले in the Lahaul Spiti region also. Okay, और यहाँ पर हमने इस चीज़ को उगाया और सेम कंडीशंस हैं जैसी ईरान के अंदर हैं और यहाँ पर हमने उगाया, इन सब ज़िलों में उगाया। आपको ज़िले पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप मोटा मोटा समझिए। अब ये सब काम हमने किए और एक साल हो गया, 2019-20 में हमने ये उगाया था, 2021-22 और 2020-21, 21 भी ख़त्म हो गया। ओके, तो हम देखते हैं क्या इम्पैक्ट इसका पड़ा। तो एक फार्मर है, उन्होंने 80 जो 60 जो पौधे हैं वो यहाँ पर लगाए, 60 सैपलिंग्स यहाँ पर लगाए, बट कुछ ही महीनों के अंदर वो सारे के सारे ख़त्म हो गए, बट स्टार्ट लॉसिंग। ओके, ये सिंथेसाइज करा है, मैं आपको ज़्यादा नहीं पढ़ाना चाहता। ओके, तो सिर्फ आप देखें यहाँ पर कि उसमें से बहुत सारे जो हैं वो ख़त्म हो गए। आप देख सकते हैं कि एक फार्मर था, उसने 30 सैपलिंग्स उगाए और उसमें से सिर्फ 3 ही यहाँ पर बचे। ओके, तो बाकी के 27 धीरे धीरे ख़त्म हो गए। साथ ही साथ जो उनकी लीव्स हैं वो भी प्री मैच्योरली ड्रॉप शुरू होने लगी। ओके, तो अपनी पत्तियां जो गिरने का टाइम है वो बहुत ही जल्दी यहाँ पर हो गया, यानी कि क्लाइमेटिक कंडीशन फेवरेबल नहीं रही। ओके, अशोक ने ये क्लेम किया कि लगभग 60 percent of the saplings distributed under the initiatives have survived. इनकी जो 60 परसेंट सैपलिंग्स बची, बाकी की जो 40 परसेंट है वो यहाँ पर ख़त्म हो गई। उससे इनकम भी तो गिरेगी, ठीक है, और इनकम गिरना किसी को पसंद नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ देखो कि ये जो रीज़न है आपका लाहौल स्पीति वाला रीज़न, वेदर कंडीशंस यहाँ पर ईरान, अफ़गानिस्तान जैसी नहीं है। जिस तरीके से वहाँ से आपने इंपोर्ट किया तो आप इसको जो इंडिजिनियसली उगा रहे हैं उस तरीके की कंडीशंस देखने के नहीं मिल रही हैं, तो आपको कोई और सुटेबल रीज़न यहाँ पर देखना पड़ेगा, वरना ये चुनौतियाँ कंटिन्यू रहेंगी। उसके अलावा एक आर्टिकल और यहाँ पर है जिसके अंदर बताया गया है अबाउट इकोलॉजिकल इंडिकेटर्स के बारे में, और these are natural ecological indicator. Ecological indicator ऐसी जो हम कह सकते हैं स्पीसीज होती है, ओके, जो पर्टिकुलर किसी भी नेचुरल फिनोमिना के बारे में आपको आगाह कर देती है। और ऐसा ही सब काम जो है वो सूमी नागा ट्राइब के द्वारा यहाँ पर किया जा रहा है। ये ट्राइब आपका अलग अलग चीज़ों को देख करके पता लगा लेती हैं कि कब कौन सा नेचुरल इवेंट होने वाला है। ओके, जैसे लिखा हुआ है हुलोक गिब्बन के बारे में। हुलोक गिब्बन, इसकी अगर आपने हाई पिच्ड वॉइस यहाँ पर सुन ली तो समझ जाइए कि बारिश होने वाली है in a few hour. Okay, even on a sunny day. अगर बहुत तेज़ भी सूरज निकल रहा है तो अभी आप समझ जाइए कि अगर ये बहुत हाई पिच में यहाँ पर साउंड निकाल रहा है तो इसका मतलब रेन होने वाली है। आप समझ गए होंगे कि जैसे आप घर पे देख के कुछ भी कहते हो कि आज सूरज नहीं निकल रहा, बारिश होगी वगैरह वगैरह टाइप की चीज़ें, ऐसे ही ये लोग भी यहाँ पर जो नेचुरल फिनोमिनाज हैं उनका पता लगा लेते हैं बाई इकोलॉजिकल इंडिकेटर्स। ओके, तो इनका जो ट्रेडिशनल नॉलेज है ये लोगों को नहीं पता और जल्दी ख़त्म हो जाएगी, इसीलिए इन चीज़ों को आपको पता होना चाहिए। जैसे बैम्बू है, बैम्बू बेसिकली सीधा ही आपका ये है, और लेकिन अगर इसके अंदर इस तरीके की आपको फ्लावरिंग देखने के लिए मिल जाए, sudden sudden gregarious flowering of the bamboo species, तो समझ जाइए नागालैंड के अंदर, ये सब नागालैंड की बात हो रही है। ओके, ये लोग गिब्बन नागालैंड में पाए जाते हैं और सूमी नागा ट्राइब भी आपकी यहाँ पर आपको मिलेगी। नागालैंड के अंदर की बात यहाँ पर है, और नागालैंड में अगर इस बैम्बू में फ्लावरिंग यहाँ पर होती है तो समझ जाइए कि फेमाइन हो जैसी कंडीशंस बनने वाली हैं। ओके, अब आपका जो रोडेंट यहाँ पर आएंगे और क्रॉप्स को डैमेज करेंगे, ये कुछ कंडीशंस आपको इस अकेले पौधे को देख करके पता लग जाएगी। जैसे कुकू है, ओके, और इसको देख करके आपको पता लग जाएगा कि फार्मर्स इसकी जो आवाज़ यहाँ पर सुनते हैं और अपना जो सोइंग सीज़न होता है सीड्स का उसको स्टार्ट करते हैं। ओके, तो इसकी आवाज़ सुनने के बाद ही ये काम यहाँ पर होगा। ऐसे ही आपको कैट फिश के बारे में पता लगेगा। कैट फिश की अगर हम बात करें to indicate the severity of winter season, कि विंटर सीजन में कितनी ज़्यादा सेवरिटी रहेगी, पीपल एग्जामिन करते हैं इसकी बेली को। ओके, तो इसकी बेली को यहाँ पर देखते हैं कैट फिश की, और अगर ये स्किन थिक यहाँ पर हो जाती है तो समझ लीजिए कि विंटर जो है वो एबव नॉर्मल यहाँ पर रहेगी। ओके, ये कुछ इंडिकेटर्स होते हैं जो कि नेचुरल इंडिकेटर्स कहलाते हैं और इनको इकोलॉजिकल इंडिकेटर्स भी यहाँ पर कहते हैं। ऑलराइट, तो ये पॉइंट्स आप यहाँ पर ध्यान में रखो। क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है कि which of the following species work as a ecological indicator या is termed as indicator species. Okay, तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे कि ऐसा सब काम यहाँ पर होता है। और इस तरीके से हमारी जो पूरी मैगजीन है वो यहाँ पर क्लियर हो गई। लेंथ बढ़ गई है, कोई बात नहीं, बट ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखो। Thanks for watching, take care.